Good evening everyone, आवाज आ रही है? सो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने प्रिय चैनल पर। और साथियों एक बार फिर से नौ बज गए हैं और हम लोग एक बार फिर से साउथ अमेरिका के टॉपिक को लेकर आज फिर से अवेलेबल हो चुके हैं। आज जो मैं आप लोगों को टॉपिक करवाने वाला हूं वो साउथ अमेरिका के पॉलिटिकल सेक्शन को आज हम लोग फिनिश कर लेंगे। देखेंगे आप कि पॉलिटिकल सेक्शन में कैसे कैसे क्वेश्चंस और भी आपसे पूछे जाते हैं। कई ऐसे पॉइंट्स आज आपके सामने में होंगे जो बिल्कुल नए होंगे। तो एक बार तेजी से सही बच्चे इस इवेंट को लाइक और शेयर भी कर दीजिए सभी लोग, और हम लोग आगे की ओर मूव करते हैं। आपके सबके कमेंट्स वगैरह मैं एक बार देख लेता हूं यहां से। ओके सो या बिल्कुल तेजी से सभी लोग जुड़ जाइएगा। और सबसे अच्छी बात है, देखिए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आ, आ, एक मिनट, मैं ना आज चाह रहा था आप लोगों के साथ में कुछ शेयर करना, तो आ, मैं ज़रूर उसको शेयर करना चाहूँगा आप लोगों के साथ में। हमारे दो स्टूडेंट हैं जिन्होंने आ, लिखा और मैटर बनाया भी है बहुत ही शानदार तरीके से। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, दोनों आ, आ चुके हैं हमारे स्क्रीन पर। ये मैं आपको थोड़ा सा देखिए कितने शानदार तरीके से बच्चे। अच्छा हाँ, सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये आपका अपना चैनल है Aman Arjun Sinha के नाम से, और आप देख रहे हैं कि यहाँ पर बहुत ही अच्छे मतलब व्यूज़ वगैरह भी अब आने लग गए हैं और आप लोग पसंद कर रहे हैं। सबसे अच्छी बात ये है, अभी बस दूसरे दिन ही हुआ है और आप देखेंगे कि हज़ार व्यूज़ भी यहाँ पर आ रहे हैं। तो ये आप लोगों का प्यार ही है। और जो कंटेंट मैं पढ़ा के जाऊंगा ये श्योर शॉर्ट प्योर कंटेंट होंगे जो वाईटी पर आपके सामने में देखने को मिल रहा है। तो यूं ही अपने प्यार को बनाए रखिएगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक दिखाना चाहूँगा, एक मिनट, ये देखिए जो बच्चे अपने आ, आप देख रहे होंगे, देखिए ये सुमित भाई ने अपने लिखा है। और इस तरह से आप YouTube पर पढ़कर भी अपने नोट्स को आप बना पा रहे हैं। ये बहुत ही शानदार जवाब है, ये हमारे सुमित जी ने भेजा है। यहाँ पर ये सुमित जी का भेजा हुआ है। सुमित लव you bro, बहुत शानदार आप बना रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। एक और मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पर जो कि रहेगा, देखिए जरा सा कितने मेहनती बच्चे हैं जो YouTube से भी अपने नोट्स को बना रहे हैं। जो मैं चाहता था आप लोगों से वो आप यहाँ पर कर रहे हैं। That's the point. Okay, मैं इस बच्ची का नाम मैं मिस कर रहा हूँ, जरा सा मैं जरूर लेना चाहूँगा इनका भी नाम यहाँ पर। आ, <coughs> ये जो मुझे भेजा है, जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है, इतने सारे मैसेजेस होते हैं ना, थोड़ा सा मैं मिस किया हूँ मेरे हिसाब से। आ, नहीं, ये भी नाम नहीं है। आ, जिनका भी एक बार अगर मुझे बता पाए तो मैं बिल्कुल आपको आ, आ, बताना चाहूँगा इनका नाम भी। मेरे हिसाब से मैंने व्हाट्सएप पे अपने शेयर किया था, तो यस, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मनीषा जी, यस, यहाँ पर मैं इनके नाम भी लिखना चाह रहा हूँ। यहाँ पर ये मनीषा ने मुझे लिखकर भेजा था व्हाट्सएप पर, तो वेरी नाइस मनीषा, बहुत बढ़िया आप कर रहे हैं। और देखिए कितना शानदार लिखा है कि ब्राज़ील एक ऐसा देश जिससे मकर और विषुवत रेखा दोनों होकर गुजरती है, देश के नाम भी है, उनके कैपिटल भी है, मकर रेखा कितने देशों से होकर गुजर रही है, विषुवत रेखा कितने देशों से होकर गुजर रही है, बोलीविया और पराग्वे जिसकी सीमा सागर से नहीं लगती है, ये सारे चीज आपके पॉइंट यहाँ पर है। ब्रिटेन अर्जेंटीना के मध्य विवाद जो फाकलैंड द्वीप का मैंने बताया था, वो फाकलैंड द्वीप इन्होंने बताया है। ब्रिटिश अधिकार भी यहाँ पर दिखा रखा है और ये ज्योग्राफिकल रूप से अर्जेंटीना के पास में आता है। तो ये मतलब इतने बढ़िया आपने बनाए हैं मनीषा जी, अगर आप हो तो बहुत शानदार, मनीषा और सुमित ने ये भेजा है। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग भी अपने नोट्स को बनाइए और नोट्स को बनाकर हम लोग बहुत ही शानदार तरीके से यूट्यूब से भी पढ़ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि यूट्यूब से तैयारी नहीं हो सकती, ठीक है। मैं बस ये आपको एश्योर करना चाहता हूं, ठीक है। तो आइए, <coughs> ओके, प्रभात, कृष्णा, शयाली, श्रीजी, प्रीति, एंजल, मंगलेश तिवारी जी, अभिषेक मिश्रा, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। राज सोदिया, तेजी से सही बच्चे जुड़ जाइए इस इवेंट के साथ में और हम लोग आगे की ओर मूव करते हैं। आज मैं पॉलिटिकल सेक्शन को यहां पर फिनिश करने वाला हूं। पॉलिटिकल जो पार्ट है इसको हम लोग फिनिश करेंगे यहां पर। तो आइए लास्ट क्लास में जहां तक पहुंचे थे उसी से आगे की ओर हम लोग मूव करेंगे। ये हमने लास्ट क्लास में कंप्लीट आपको करवा दिया था कि कितने आपको एरिया में कितने नंबर पर है, पॉपुलेशन में कितने नंबर पर, ये सब हम लोग कर चुके थे। इसको सब कंटिनेंट के रूप में इक्वेटर लाइन पासेस थ्रू। तो यहाँ पर आज मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि इंग्लिश ही नहीं, मैंने इसका हिंदी भी कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है। योगेश वेरी नाइस। मतलब मैं चाहता हूं कि आपको एक फीलिंग सी आए, अगर आप कुछ मेहनत कर रहे हैं ना तो मुझे भी एक बहुत ही अच्छा लगता है कि अपने पढ़ाई में बच्चे इतने शानदार मेहनत कर रहे हैं। That's the point, ठीक है। प्रीति, आप मुझसे बेस्ट बनेंगे बच्चे। राधिका, कृष्णा, शिखा, राज, शिवम, शकुंतला, शीत बसंत जी भी जुड़े, पंकज उदासी, बहुत बहुत आप सबका स्वागत है। हाँ, आज चश्मा पहन लिया है, ऐसे मुझे बिना चश्मा के भी दिखाई देता, नजदीक की थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि मुझे नहीं दिखाई देगा। ओके, ज्योति, आज ही वेद सर का फोन आया था लेकिन मेरी उनसे बात नहीं हो पाई। जब वो फोन किए मैं क्लास में था, जब मैंने किया तो वो किसी मीटिंग में थे। ओके, शाहरुख खान जी, चिंकी चौहान जी, रिशु, त्रिशा, ठीक है। तो आप देखिए यहां पर आपको मैंने इंग्लिश भी और हिंदी भी दोनों कर दिया हुआ है। तो आप देखेंगे जनरली क्या होता है, यहां मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो साउथ अमेरिका का जो शेप जो आपको मैंने बताया था इस प्रकार से, जो साउथ अमेरिका के शेप को जो आप देखते हैं तो बेसिकली वो एक रफली ट्रायंगुलर शेप में होता है। और ये मकर रेखा की हम लोग बात अगर करते हैं तो ध्यान रखिएगा जो बेसिकली यहां पर पॉइंट है कि इसकी पतली आकृति के कारण भूभाग का एक बड़ा हिस्सा उष्णकटिबंध में आता है। तो मोस्टली आप जानते हैं कि जो उष्णकटिबंध का क्षेत्र जो होता है वो 23.5 डिग्री साउथ लैटिट्यूड से 23.5 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड के बीच का होता है। तो मोस्टली आपको देखिए, अब ये सब क्वेश्चन कंसेप्ट पर है, ये सब आपको कंसेप्ट से क्वेश्चन बनेंगे आईएएस में बेसिकली कि साउथ अमेरिका का मैक्सिमम एरिया जो है वो मैक्सिमम एरिया आपको किस सेक्शन में आता है। तो हो सकता है आप में से कई लोग टेम्परेट मार दे, तो ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। आज से मैंने इसलिए आप लोगों के लिए हिंदी भी यहां पर कर दिया। इसके लिए आप लोगों के लिए घंटों मुझे लग गए कि हाँ भाई कम से कम हिंदी भी कर दिया जाए, बच्चों की डिमांड भी है। बहुत ही जल्द एक हिंदी टाइपिस्ट भी रख लिया जाएगा तो थोड़ा बहुत थोड़ा मैनेज कर लेगा वो भी। ओके, then देखिए दक्षिण अमेरिका प्राइम मेरिडियन के पश्चिम में स्थित है, जो कि प्राइम मेरिडियन बोले तो कौन, जीएमटी रेखा। प्राइम मेरिडियन को हम लोग क्या कहते हैं, जीएमटी रेखा कहते हैं। तो जीएमटी रेखा के पश्चिम में है। तो इस महाद्वीप पर किसी भी स्थान पर समय जो होता है वो ग्रीनविच मीन टाइम से क्या होता है, जीएमटी से कुछ घंटे कम या पीछे ही होता है। ये एक पॉइंट यहां पर समय को लेकर आ गया। अब आप देख रहे होंगे कि सारे ये हमने अभी यहां पर जलवायु को दिखाया, यहां पर समय को दिखाया। अब देखिए 60 डिग्री की याम्योत्तर महाद्वीप, ध्यान दीजिएगा यहां पर इंग्लिश में मैं कर रहा हूं आपको, 60 degree meridian divides the continent length wise into two halves. यहां पर मैं बताना चाहूंगा कि आपको जो 60 डिग्री की जो मेरिडियन है, 60 डिग्री की मेरिडियन जो है ये आपको मोस्टली 60 डिग्री की यहां पर वेस्ट लॉन्गिट्यूड हम लोग दिखा रहे हैं, मेरिडियन रेखा जिसको कहते हैं, ये इसको ईस्ट वेस्ट की स्थिति यहां पर अगर दो भागों में बांटता है, ये आपके सामने पॉइंट आ रहा है 60 डिग्री की जो याम्योत्तर है जो कि वेस्टर्न लॉन्गिट्यूड है, ये इसको लंबाई में दो भागों में विभाजित करता है। यह उत्तरी अमेरिका की तुलना में पूर्व की ओर अधिक है। अब उत्तरी अमेरिका जो होता है 60 डिग्री की रेखा से देखें तो पश्चिम में ज्यादा होगा और ये पूरब में ज्यादा होगा, इसलिए यूरोप और अफ्रीका के करीब है। अब देखिए यहां पर बहुत ही शानदार क्वेश्चन बन सकता है।
कि नॉर्थ अमेरिका की तुलना में साउथ अमेरिका यूरोप और अफ्रीका के नजदीक है। अब ये सोचो, ये प्रॉपर आपको ऐसा कंसेप्ट है जो आप बुक्स भी पढ़ेंगे तो उसमें नहीं मिलेगा। ठीक है, क्लियर पॉइंट। तो योगेश, अच्छा तो एक बार मुझे बताना मेरे भाई, थोड़ी बहुत मुझे जरूरत पड़ती है, अगर तुम थोड़ा सा हेल्प कर पाओगे तो बड़ी अच्छी बात है। <laughs> आपको मैं बताना चाहूंगा कि आप ही जैसा अपना जो ये जो आप जो आप देख पा रहे हैं मुझे, हमारे भाई है दुर्गेश, आप ही की तरह हमारे नंबर भी देखेंगे, दुर्गेश स्टूडेंट करके सेव किया हुआ है। He is assisting me with the channel. Channel पे जो भी चीज आप जो देख पा रहे हैं, चाहे वो थंबनेल हो, चाहे वो आप जो भी चीज आप देख पाते हैं, सब कुछ चैनल से लेकर हर चीज हमारे दुर्गेश भाई ही देख रहे हैं। तो सब लोग एक बार दुर्गेश जी को धन्यवाद जरूर कर दीजिएगा। अंजलि या एग्जैक्टली कृष्णा, योगेश, संध्या सिंह जी का भी स्वागत है, शिल्पी यादव जी, योगेश सैनी, ठीक है, ओके। तो ये भी चीज ध्यान रखिएगा। तो ये एक पॉइंट आपके सामने में हो गया कि नॉर्थ अमेरिका के रेस्पेक्ट में साउथ अमेरिका जो है it is near by to the Europe and Africa. Then you are seeing here दक्षिण अमेरिका, एशिया, अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका के बाद चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है, ये हम लोग ऑलरेडी कल ही कर चुके हैं। तो ये आपका पॉइंट यहां पर कंप्लीट है, एक एक्स्ट्रा पॉइंट ही आ गया यहां पर। तो चीजों को समझते चलना है। नेक्स्ट जो हम लोग आ रहे हैं इस फिगर में भी जैसा कि आप देखेंगे कि 60 डिग्री की ये जो रेखा जो इसके बिल्कुल बीच से होकर गुजरती है, अगर यहां से देखा जाए तो ये जो वाला भाग जो है ये आपको यूरोप के ज्यादा नजदीक हो जाता है और अफ्रीका के ज्यादा नजदीक हो जाता है relative to the North America. ठीक है, चीजों को समझिएगा। यहां पर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, क्योंकि मैक्सिमम रीजन जो ये है, ये तो छोटा सा भाग हो गया ना, तो इसलिए इस भाग को हम लोग क्या कहते हैं, उष्णकटिबंध का क्षेत्र इसके पास में मैक्सिमम है। साउथ अमेरिका की बात करें तो चीजों को समझते चलिएगा। ठीक है, क्लियर है पॉइंट। मनीषा जी बहुत बहुत देखिए सभी बच्चे दुर्गेश तुम्हें धन्यवाद कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं दुर्गेश का भी हाथ है जिसने मुझे सपोर्ट किया और आज आप लाइव मुझे देख पा रहे हैं। जनरली मुझे इन सब चीजों की जानकारी नहीं होती है, तो मेरे भाई Durgesh, it is for you. Okay, आइए <coughs> अब जो हम लोग आ रहे हैं जरा सा पॉइंट यहां पर देखिए, it is two third the size of Africa and six times the size of India. आजकल UPSC आईएएस में ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, ये आपको पीएससी में भी क्वेश्चंस बन जाते हैं, सीएपीएफ में भी ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाते हैं। तो पॉइंट यह है कि साउथ अमेरिका जो है अफ्रीका का दो तिहाई क्षेत्र होता है और भारत का छह गुना क्षेत्र होता है। ठीक है, भारत का छह गुना क्षेत्र होता है।
अभी हम लोग लैटिन अमेरिका पे भी आने वाले हैं योगेश, थोड़ा सा वेट कीजिएगा। देन देखिए द गालपगोस द्वीप, यहां पर पॉइंट आ रहा है, द गालपगोस द्वीप near the equator and the Juan Fernandez island near central Chile and in the Pacific Ocean. ये दिखाऊंगा मैं अभी। The Tierra del Fuego, Tierra del Fuego is in the Southern Ocean and the Falkland Island in the South Atlantic Ocean. The island of Trinidad is near Venezuela in the North Atlantic Ocean. तो ये जो पॉइंट आपके सामने में है, इस लोकेशन को ध्यान रखिएगा, यहां से क्वेश्चन बनते हैं। आइए हम लोग इसको मैप में देखते हैं जरा सा, मैप में देखते हैं जरा सा। आइए मैप जो यहां पर हम देख रहे हैं, अभी आपके सामने में क्या आया था, हम लोगों ने देखा गालपगोस द्वीप। आइए जरा सा यहां पर हम लोग आते हैं। गालपगोस द्वीप की अगर हम लोग चर्चा करें तो यही ये द्वीप किसके पास में आता है, इक्वेडोर में आता है। सबसे पहला पॉइंट तो आपके सामने में आ गया कि ये कहां पर आ रहा है, इक्वेडोर में आ रहा है। देन आप देखते हैं कि गालपगो, आपको ऑलवेज मैंने एक चीज बताया है, याद कीजिए जरा सा कि ओलिव रिडले टर्टल, याद कीजिएगा जरा सा, ओलिव रिडले टर्टल की हम लोगों ने चर्चा किया है क्लास में, ओलिव रिडले टर्टल। और मैंने आपको बताया था कि यही वो जगह है गालपगोस द्वीप जहां से ओलिव रिडले टर्टल आते हैं। ओलिव रिडले कछुआ, ओलिव रिडले कछुआ जो होता है ये गालपगोस द्वीप से आता है। यहीं पर मैं आपको बताना चाहूंगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा दुर्गेश, देखो भाई सभी बच्चों ने तुम्हें थैंक यू बोला है और इसी तरह से मेहनत करते रहना मेरे भाई मेरे साथ में, और बहुत सारी चीजें हम लोग आगे करेंगे, बेस्ट करेंगे। ओडिशा एग्जैक्टली मनीष व्यास जी ने लिखा है, बाकिर जी भी जुड़े हैं, बहुत बहुत स्वागत है। पंकज उदास, जूली श्रीवास्तव, ज्योति लूसीफर, ओके, शिखा तिवारी जी, हाँ या एग्जैक्टली कछुआ है ये शिखा। तो ध्यान रखिएगा कि ओलिव रिडले कछुआ जो है इसी गालपगोस द्वीप से आता है। यही वो द्वीप है जहां पर डार्विन ने जीवन की उत्पत्ति का सिद्धांत दिया। यही वो द्वीप है जहां पर डार्विन ने जीवन की उत्पत्ति का सिद्धांत दिया। ध्यान रखिएगा, ओरिजिन ऑफ लाइफ, हाँ, origin of life given by the Darwin, हाँ, ऑन दिस आइलैंड. इस द्वीप पर ही डार्विन ने, ध्यान रखिएगा, डार्विन ने जीवन की उत्पत्ति सिद्धांत को प्रस्तुत किया था। ठीक है, और हाँ सभी एक बार इस इवेंट को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। रेणु जी ने भी बोला है यहाँ पर। सही बच्चे इसी प्रकार से जुड़े रहिए और अपने नोट्स को बनाते चलिएगा। संतोष कुमार जी, Radhika Patel, आ, okay okay I got it Radhika, okay आप थे यहाँ पर, ओके आ, तब मुझे समझ में आ गया, ठीक है। चलिए, तो ये भी आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। देन आपके सामने में एक जो आ रहा था जुआन फर्नांडिस, वो आपको सेंट्रल चिली के पास में देखने को मिलता है। और अगर आप एक आइलैंड की हम लोग और चर्चा कर रहे थे, किसकी, जो कि ट्रिनिडाड की हम लोग चर्चा कर रहे हैं, ट्रिनिडाड की हम लोग अगर चर्चा करते हैं तो ये वेनेजुएला के ऊपर में आपको देखने को मिलता है। वेनेजुएला यहाँ पर आपके सामने में, इसी के ऊपर में ट्रिनिडाड देखने को मिलता है। तो तीन आइलैंड की भी हम लोगों ने यहाँ पर चर्चा किया है, इन तीनों को आपको यहाँ पर दिखाया गया। और ये इसका हिंदी है, आप देख रहे हैं कि यह अफ्रीका के आकार का दो तिहाई और भारत के आकार का छह गुना है। मैंने पहले बोला कि आपको इस बार हिंदी भी मिलेगा, इंग्लिश भी मिलेगा, दोनों आपको करवा रहा हूं। भूमध्य रेखा के पास गालपागोस द्वीप समूह और मध्य चिली के पास जुआन फर्नांडिस द्वीप जो है प्रशांत महासागर में है, जबकि टेरा डेल फ्यूगो की चर्चा करें तो ये दक्षिणी महासागर में है और फॉकलैंड द्वीप की बात करें तो दक्षिणी अटलांटिक महासागर में है। देन ट्रिनिडाड द्वीप की बात करते हैं तो उत्तरी अटलांटिक महासागर में वेनेजुएला के पास में। इस टाइप से भी क्वेश्चन आपको बनते हैं, ठीक है, ये भी आपको क्वेश्चन यहां से बनते हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट स्लाइड पर हम लोग मूव करते हैं। अभी जो आपके सामने जो स्लाइड आ रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये स्लाइड विजुअल है सभी को, ध्यान दीजिएगा। यहां पर आपको बताया जा रहा है कि ये जो साउथ अमेरिका जो है ये किन किन सागर महासागर से लगा हुआ है। एक पॉइंट मैं यहां बताकर फिर से आपको पॉलिटिकल सेक्शन पर ही लेकर आऊंगा, ठीक है। It is bordered on the west by the Pacific Ocean. जो पश्चिमी भाग है, ये आपके सामने में पश्चिमी भाग जो आ रहा है, इस भाग में प्रशांत महासागर है। Then on the north and east by the Atlantic Ocean, ये आपका नॉर्थ है, ये आपका ईस्ट है, यहां पर अटलांटिक ओशियन आपके सामने में हो गया, ठीक है। Then North America and the Caribbean Sea lie to the north west. इस भाग में नॉर्थ अमेरिका और कैरेबियन सी इसके उत्तर पश्चिमी भाग में देखने को मिलता है। यही चीज, सेम चीज आपको हिंदी में भी यहां पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट एक पॉइंट पे आइएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहां से भी क्वेश्चंस आपको बन सकते हैं। क्या है ये देखिए जरा सा कि Andes is the longest mountain range in the world and South America's three southern countries. अब ध्यान रखिएगा, साउथ अमेरिका के तीन जो दक्षिणी देश है, कौन कौन से? Argentina, Chile and Uruguay, constitute a region sometimes referred to as the southern cone because of its pointed ice cream cone like shape. अब देखिए, ये ऐसा क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है कि जो साउथ अमेरिका का जो दक्षिणतम भाग जो है, समझिएगा चीजों को, जो साउथ अमेरिका का जो दक्षिणतम भाग जो है वो आपको आइसक्रीम की तरह देखने को मिलता है। देखिए एक बार जरा सा इसको एक बार फिर से हम लोग देखते हैं। ये देखिए, ये नहीं लग रहा है जैसे कि आइसक्रीम की तरह देखने को मिल रहा है ऐसा।
ये पूरा का पूरा ऐसे देख रहे हैं। तो पॉइंट यहां पर यह है कि इसमें कौन-कौन से देश सम्मिलित हो जाते हैं। तो यहां पर आपके सामने चिली आ जाएगा, ये अर्जेंटीना और ये आपका उरुग्वे आ जाएगा। ये आपका आइसक्रीम शेप यहां पर देखने को मिल रहा है, एक एक्स्ट्रा पॉइंट है, ठीक है। फूल कुमारी जी, ओलिव रिडले कछुआ जो है वो गालपगोस द्वीप से ही आप ही के देश में आता है और आपको एक बार मिलने भी जाना है फूल, ठीक। बाकिर भाई अभी मुझे भी जानकारी नहीं है कि सर कहां पर है, ठीक। हाँ, ये एग्जैक्टली सीखा, वेरी नाइस। तो मतलब मेन चीज है कि चीजों को आपको ध्यान में रखने की जरूरत है, चीजें समझ में आनी चाहिए। यहां तक क्लियर है तो आगे चले, पॉइंट नोट डाउन करते रहिएगा, ठीक है। एक चीज हमेशा ध्यान देने वाली बात यह है, आइसक्रीम लग रहा है, कृष्णा का कहना था। देखिए मेहनत करने से कभी भी पीछे नहीं हटना चाहिए, और अगर आप चलने के लिए तैयार होते हैं तो रास्ते खुद ब खुद बन जाते हैं, मंजिल आपके सामने झुकने के लिए तैयार हो जाती है। लेकिन चलना तो पड़ेगा मेरे भाई, निकलना पड़ेगा एक बार आपको। कई बार हम सेल में होते हैं, उस सेल से आपको बाहर निकलना पड़ता है। आप बेस्ट है, ये खुद पर ट्रस्ट रखिएगा। अभी आएंगे फिजिकल की चर्चा करेंगे तो शिवम, हम लोग उसकी चर्चा करेंगे, शिवम प्रताप सिंह, शकुंतला जी, ओके, रिमी जी भी जुड़ी हैं, आर्या, मानसा, मंगलेश, ओके आइए। तो ये भी आपके सामने एक पॉइंट यहां पर आ चुका है। नेक्स्ट जो यहां पर एक पॉइंट है, इसका मैं हिंदी भी करके लाया हूं आपके लिए, उसको मैं आपको डील कर देता हूं। यहां पर देखिए कि इसके अलावा आप देखेंगे कि नीदरलैंड्स, ट्रिनिडाड, टोबैगो और पनामा के एबीसी द्वीपों को भी ये थोड़ा सा यहां पर ध्यान रखिएगा, एबीसी आइलैंड्स, एबीसी आइलैंड्स ये ध्यान रखिएगा, ये तो गूगल से ये करने में टफ हो गया है। एबीसी आइलैंड्स कई बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है of the kingdom of the Netherlands. ध्यान दीजिएगा, नीदरलैंड के अंतर्गत आता है एबीसी आइलैंड्स। ये एक बार प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया हुआ है, ये भी मैं आपको बता देता हूं। जैसे होता है ना कि क्वेश्चन आता है कि ग्रीनलैंड पर किसका अधिकार है, फॉकलैंड द्वीप पर किसका अधिकार है, तो उसी तरह से एबीसी द्वीप, कभी आपने नाम सुना है? एबीसी द्वीप का नाम सुना है किसी ने? तेजा से बताइए, तेजी से जैसा। एबीसी द्वीप का नाम सुना है किसी ने? Shivam, okay, I got it bro, I have seen your message, comment. Surendra Kumar Rawat ji भी जुड़े हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका। नजमा, प्रीति, सब आपकी मेहनत होगी। देखिए तो यहां पर मैंने आपको बताया कि एबीसी द्वीप ध्यान में रखिएगा किंगडम ऑफ द नीदरलैंड्स में आता है। इसके साथ साथ ट्रिनिडाड एवं Tobago and the Panama may also be considered part of South America. ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर आपको दिया गया है कि साउथ अमेरिका महाद्वीप में हम लोग ट्रिनिडाड टोबैगो को भी सम्मिलित कर लेते हैं, हम लोग एबीसी द्वीप को भी सम्मिलित कर लेते हैं और हम लोग पनामा को भी कई बार सम्मिलित कर सकते हैं, मे बी। हाँ, जनरली मैंने आपको कितने बताए हैं, तो इसके मेन लैंड पर कितने द्वीप है बताइए तेईस से। ये तेरह देश आपको दिखाए गए थे कि मेन लैंड पर कितने देश है, तो तेरह देश है। और एक देश मैंने अलग से आपको दिखाया था, कौन सा, जो कि नॉन सॉवरेन था, और वो था आपका फाकलैंड। फाकलैंड आपको नॉन सॉवरेन था। ये सब आपको संप्रभु देश थे, ये सब आपको संप्रभु देश थे, याद आ रहा होगा। इसके अलावा एबीसी द्वीप, ट्रिनिडाड टोबैगो और पनामा को भी आप सम्मिलित कर सकते हैं। जन्मेजय दुबे जी ने लिखा है कि यूपीपीसीएस 2022 में लैंडलॉक वाला सवाल आया था, वेरी नाइस, ठीक है। ये एग्जैक्टली देखो पनामा जो आएगा अभी मैं एक चर्चा करने वाला हूं इशू, ये मे ऑल्सो भी दिया हुआ, ध्यान रखिएगा यहां पर पॉइंट्स क्या है, मे ऑल्सो बी, ठीक है, इसको समझने की जरूरत है। देन द कंटिनेंट्स, अब यहां पर एक पॉइंट आएगा, the continent's cultural and ethnic outlook, समझिएगा चीजों को, cultural and ethnic outlook has its origin with the interaction of indigenous peoples with European conquerors and immigrants and more locally with African slaves. Given a long history of colonial, colonialism, the overwhelming majority of South Americans speak Portuguese. दक्षिण अमेरिका में मैक्सिमम लोग क्या बोल रहे हैं, या तो पुर्तगीज बोल रहे हैं या स्पेनिश बोलते हैं, मैक्सिमम स्पेनिश बोलता है। And societies and states commonly reflect western tradition, ठीक है, पश्चिमी सभ्यताओं और पश्चिमी परंपराओं से ये आपको होते हैं। ये नीदरलैंड जो यहां पर है ये आपके सामने में यहां पर आएगा एबीसी द्वीप के साथ में, एबीसी द्वीप नीदरलैंड, ऐसे ध्यान रखिएगा, नीदरलैंड के अधिकार में आता है ये। महाद्वीप के सांस्कृतिक और जातीय दृष्टिकोण की हम लोग अगर चर्चा करते हैं का मूल यूरोपीय विजेताओं और अप्रवासियों के साथ स्वदेशी लोगों की बातचीत के साथ है और अधिक स्थानीय रूप से अफ्रीकी दासों के साथ उपनिवेशवाद के एक लंबे इतिहास को देखते हुए दक्षिण अमेरिकियों की अधिकतम आबादी पुर्तगाली या स्पेनिश बोलती है। ये आपके सामने एक पॉइंट है और इनका समाज और आमतौर पर पश्चिमी परंपराओं को राज्य जो है ये दर्शाते हैं। ये आपके एक सामने इतना पॉइंट है। ये हिंदी भी कर दिया है मैंने भाई लूसीफर, इसको भी ध्यान रखिएगा, ठीक है।
क्लियर पॉइंट, इसको समझिए। मतलब कहने का मतलब ये है कि जो साउथ अमेरिका है, आप चीजों को समझते हैं जरा सा। साउथ अमेरिका में जो ब्रिटिशर्स थे मोस्टली, जो यूरोपियन मूल के जो लोग थे, लैटिन अमेरिका जिसको हम लोग कहते हैं ना बेसिकली, स्पेन, पुर्तगाल, इन सब के जो लोग होते थे बड़े ही साहसी नागरिक, नाविक हुआ करते थे, जो तैर मतलब कि जहाज लेकर दूसरे दूसरे देश जा सकते थे। वो लोग यहां पर आए, ठीक, यहां पर बसे। वो लोग चूंकि अफ्रीका भी जाते थे तो अफ्रीका से दासों को भी लेकर आए। अभी मैं चर्चा करूंगा आपको जैम्बो, मेस्टिजो, मुलाटो की भी, ठीक है। तो वो सारे लोग एक जगह इकट्ठा हुए और उसके साथ साथ ये ब्रिटिशर्स भारतीयों को भी लेकर चले गए। अब जब एक स्थान पर निग्रो भी है, भारतीय भी है, यूरोपियन भी है, तो प्यार मोहब्बत तो हो ही जानी है ना। प्यार मोहब्बतें भी हो गई, शादी ब्याह भी हो गई और उनके बच्चे नए किस्म के पैदा हो गए। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि दो अलग प्रजाति का जब मेल होगा तो बच्चा भी अलग किस्म का होगा, ऑब्वियस सी बात है, उनके जेनेटिक चीजें चेंज होते जाएंगी, ठीक है। तो ये आपको समझने के लिए यह पॉइंट यहां पर दिया गया हुआ है। अब देखिए, एक बच्चे ने अभी पूछा था लैटिन अमेरिका के लिए। आइए जरा सा हम लोग लैटिन अमेरिका को यहां पर देख रहे हैं कि लैटिन अमेरिका में किसको किसको सम्मिलित किया जाता है। अगेन ध्यान रखिएगा, लैटिन समझ में आता है सबको। Latin is a word. Latin क्या है? जो यूरोप में जो स्पेन पुर्तगाल के जो रीजन जो होते हैं, वहां पर जो भाषाएं बोली जाती है उसको हम लोग लैटिन कहते हैं। वो लैटिन भाषाएं होती है। और चूंकि इन्हीं देशों के लोग साउथ अमेरिका में अपने वर्चस्व को बनाते हैं, गेटिंग अ पॉइंट, तो फिर यहां भी नाम क्या पड़ गया? लैटिन अमेरिका। आप देखेंगे यहां पर स्पेनिश और पुर्तगाली ही बोलने वाले लोग मैक्सिमम देखने को मिलेंगे। कुछ ही एक्सेप्शनल होते लाइक बेलीज वगैरह, जहां पर आपको इंग्लिश बोलते हुए लोग देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, ओके। सुस्मिता ने लिखा है कि सर अफ्रीका में भी धर्म के नाम पर युद्ध होता है क्या? कहां पर नहीं होते हैं जरा सा बताइए। बट मेन चीज है कि जितने धार्मिक संस्थान और धार्मिक इंस्टीट्यूशंस आपको इंडिया में देखने को मिलते हैं, that's why we have adopted कि हम लोग पंथ निरपेक्ष है ना कि धर्म निरपेक्ष। Getting a point. Preeti, Pankaj, Angel, Manglesh, Jyoti, Lucifer भाई भी जुड़े हैं, सुस्मिता, शिवम, सयाली, सही बच्चे समझ में आ रहा है। अब देखिए कि लैटिन अमेरिका में किसको किसको हम लोग सम्मिलित करते हैं, तो साउथ अमेरिका तो आता ही आता है लैटिन अमेरिका में। इसके साथ साथ हम लोग मैक्सिको को भी ले लेते हैं, सेंट्रल अमेरिका के देशों को भी ले लेते हैं और वेस्ट इंडीज को भी यहां पर लिया जाता है। कैरिबियन आइलैंड्स, वेस्ट इंडीज को आप अगर चाहे तो इसको कैरिबियन द्वीप भी लिख कर रख सकते हैं।
West Indies को ही आप कैरिबियन आइलैंड्स में लिख करके रख सकते हैं। यस, वेरी नाइस योगेश। मैं आपको बताना चाहूंगा, आप लोग हिस्ट्री में जब रितेश सर लोग से और भी किसी टीचर से जब आप पढ़ते होंगे तो आपने एक हेनरिक द नेविगेटर का नाम सुना होगा। पुर्तगालियों का राजा था वो राजा, मेरे हिसाब से पुर्तगालियों का ही था। हेनरिक द नेविगेटर उसको वर्ड हम लोग यूज करते लोग उसके बारे में, बहुत ही साहसी, डेयरिंग, ठीक है। तो ये पढ़ा है किसी ने कि नहीं पढ़ा है, बताओ जरा सा। ओके, आरजू डांगी जी का भी बहुत बहुत स्वागत है। फूल, पलक, संतोष, सुरेंद्र जी, क्लियर हो रहा है पॉइंट? मतलब समझते भी चलना है, इजी वे में समझना है। मैटर आपको टेलीग्राम पर पोस्ट होता रहेगा, वहां से भी आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो हमने देखा कि लैटिन अमेरिका में कौन-कौन सम्मिलित हो गया, South America, Mexico, Central America और वेस्ट इंडीज और कैरेबियन द्वीप समूह। मैक्सिको को इसलिए यहां पर लिया गया कि Mexico comes into North America, समझिएगा चीजों को, Mexico comes into North America. Yes, Yogesh ने लिखा है कि सर मैंने पढ़ा है वैकल्पिक विषय में, very nice, good. First navigator Henry, first from the Portuguese, yes, ठीक है, ओके। अब देखिए ये हिंदी भी आपका यहां पर दिया हुआ है साथ में। अब सोचिए आप लोगों के लिए इंग्लिश में तो था ही मैटर मेरे पास, मैंने हिंदी इसके गूगल से खुद बैठ के किए, लगभग एक डेढ़ घंटे मुझे टाइम लगे हैं आपको गूगल पे लगाना, फिर यहाँ पर कॉपी पेस्ट करना, और आप ही के लिए ये मेहनत है, बस आपके एक अच्छे नॉलेज को फुलफिल करने के लिए, बाकी तो सब मोहमाया है, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट। लैटिन अमेरिका आमतौर पर अमेरिका में उन क्षेत्रों को संदर्भित करता है जहां पर स्पेनिश या पुर्तगाली भाषा प्रचलित होती है। आगे पॉइंट यहां पर, Latin America generally refers to territories in the Americas where the Spanish और पुर्तगीज लैंग्वेजेस are prevail, ठीक है। ये आपके सामने में पॉइंट आ गया। अब आप देखिए कि मध्य अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका की हम लोग अगर चर्चा करें तो सेंट्रल अमेरिका में कितने देश सम्मिलित होते हैं, ये आपके सामने मैं यहां पर दिखाता हूं। आइए देखिए, सेंट्रल अमेरिका की हम लोग अगर बात करते हैं तो ये आपके सामने में आया है। इसमें कोलंबिया सम्मिलित नहीं है, इसमें मैक्सिको सम्मिलित नहीं है, बाकी के ये जो कलरफुल जो देश आपके सामने में ये सम्मिलित है। देखिए सामने में आपके आया है पनामा, पनामा देश यहां पर आपके सामने में, ये रहेगा कोस्टा रिका। और यहां से कैसे क्वेश्चन बनते हैं वो भी बता रहा हूं मैं। Costa Rica, this one is Nicaragua, ये आ गया आपके सामने में निकारागुआ। होंडुरास, ये आपके सामने में आ गया Honduras. Here it is El Salvador, El Salvador यहां पर आ गया। Then आपके सामने में ग्वाटेमाला, याद कर लीजिएगा, यहां से क्वेश्चंस बनते हैं। और ये रहा आपके सामने में बेलीज। तो यहां पर आपके सामने में कितने देश हो रहे हैं सेंट्रल अमेरिका में, जरा सा देखिए, one two three four five six और सेवन, सात देश सेंट्रल अमेरिका में आपके सम्मिलित होते हैं। यहां पर आ गया। इन सातों देशों की राजधानी एक बार चेक करते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन आपके लिए राजधानी से, पनामा की राजधानी क्या होगी? <clears throat> ओके, आरजू जी, रिमी, शिवम, फूल, मैक्सिको इसमें नहीं आएगा, सेंट्रल में नहीं आएगा, लैटिन में आएगा फूल। Getting a point. Deepu Das ji, Lucifer, Panama की हम लोग चर्चा करेंगे, ज्योति जी आगे पनामा की डिटेल्स में चर्चा करेंगे। राधिका, एक बच्चा काल भैरव जी भी जुड़ा। अब तुम पनामा वो नहर वाले पे चले गए मेरे भाई काल, हाँ ठीक है। कमलेश जी भी जुड़ी है, सात बताया है इन्होंने, एंजल ने सेवन बताया है, Shyali Singh, Yogesh, okay great great great. आइए देखते जा सा। तो पनामा की राजधानी जो है ये पनामा सिटी है। कोस्टा रिका की जो राजधानी होती है इसको हम लोग सैनजोस कहते हैं। कोस्टा रिका की राजधानी सैनजोस हो जा रही है। निकारागुआ की राजधानी आपको मानागुआ हो जाएगा। होंडुरास की राजधानी है टिगुसिगाल्पा, आपके एक नाम आपके सामने में आता है, थोड़ा सा इसको स्पेल सही कीजिएगा, टिगुसिगाल्पा, ये आपके सामने में नेम होगा। Then El Salvador, San Salvador, Guatemala Guatemala City और बेलीज का बेलमोपन, बेलीज वाला जो हो जाता है यहां पर मैं लिख देता हूं बेलमोपन, ये इसके बेलीज की राजधानी। अब देखिए यहां से एक क्वेश्चन कैसे बनेंगे। क्वेश्चन ये बन रहा है, the only two state और only two country which having only coastal area of one seas. Getting a point? समझिएगा चीजों को। यहां पर जो क्वेश्चन क्या बनेगा, एक सागर से सीमा, एक सागर से सीमा यहां पर आपके सामने दिखाया गया हुआ है कि एक ही सागर से सीमा किसकी लगती है। देखिए बेलीज की सीमा जो है, बेलीज की सीमा जो है ये अटलांटिक महासागर के साथ में लग रही है। अटलांटिक महासागर के साथ में बेलीज की सीमा लग रही है और एल सल्वाडोर के साथ में सिर्फ प्रशांत महासागर की सीमा लग रही है। रेस्ट अदर्स जितने भी है, Panama, Atlantic, Pacific, Costa Rica Atlantic Pacific, Nicaragua Atlantic Pacific, Honduras Atlantic Pacific, Guatemala Atlantic Pacific. तो आप देख रहे हैं only the two country which having only one oceanic coastal line and that is the El Salvador and Belize. यहां पर आपके सामने में नाम दो आ गए, कौन से? एल सल्वाडोर एवं बेलीज। यहां क्लियर है पॉइंट, ये क्वेश्चन बनते हैं मेरे भाई, ठीक है। अल भी लिखा आएगा योगेश, इसको एल लिखोगे या फिर अल सल्वाडोर लिखकर आता है, जो भी आप लिखना चाहें, ठीक है। ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? कृष्णा, शिखा, शिवम, कमलेश, ज्योति, काल, योगेश, मनीषा जी, लूसीफर बताइए तेईस हजार सब। ये क्लियर हो गया। अब एक स्पेशल पॉइंट देखिए, इनमें से कौन सा ऐसा देश है जहां पर इंग्लिश बोली जाती है, रेस्ट अदर्स में लैटिन भाषा बोला जाता है? मनीषा जी वेरी नाइस, ओके। एक अयान नाम के बच्चे भी जुड़े हैं और आज महावीर का दिन है, मंगलवार है, मैं भी अभी जस्ट मंदिर से ही होके आ रहा हूं। तो आप सब लोगों को जय श्री राम। आप अपने सनातन धर्म संस्कृति को जरूर आगे बढ़ाएं। हाँ, मतलब अपनी सभ्यताओं और संस्कृति को हमें भूलना नहीं चाहिए। हाँ, वो पनामा नहर की चर्चा करूंगा मैं जन्मे जय नेक्स्ट क्लास में, आज नहीं, पनामा नहर की चर्चा करेंगे। Clear like a Sprite, okay Shivam got it, okay. चलिए एक पॉइंट पर और आते हैं जरा से यहां पर। अब देखिए, the official language majority in all Central American countries is Spanish. Central America में मैक्सिमम जो जितने भी देश है वो सब क्या बोलते हैं, तो बेलीज को छोड़कर सभी मध्य अमेरिकी देशों में आधिकारिक भाषा बहुमत से क्या है, स्पेनिश से ही आपके सामने इंग्लिश दिया गया हो। यहां से भी क्वेश्चन बन सकते हैं, वो ये बन सकता है कि सेंट्रल अमेरिका में कौन सा ऐसा देश है जहां पर लैटिन भाषा नहीं चलती, ठीक है, लैटिन भाषा नहीं चलती है। ओके, चंदन अयान जी जुड़े हैं, बहुत बहुत स्वागत है, मुझे लग ही रहा था। ओके, यहां तक क्लियर है सभी? एक बार इसे लाइक और शेयर भी सभी कर दीजिएगा, ठीक है। मतलब आपका अपना ही चैनल है तो थोड़ा सा तो प्रमोशन करना बनता है। हाँ देखिए, मतलब क्या ही बताया जाए। <laughs> ओके, ग्रेट ग्रेट ग्रेट। चलिए, आज, आज मैं मैसेज देख रहा था आ, किसका, आ, शिव का टेलीग्राम पे। He was totally upset with the optional class and uh, what I can do for him or the other students of optional geography classes. So I am uh, constantly trying to get arrange the class of them. अब देखते हैं बाकी, क्योंकि अपनी कोचिंग तो है नहीं ना, तो बाकी चीज़ें तो देखना ही पड़ेगा ना, और मैं क्या कर सकता हूँ। बट मेरा मानना है कि अकेले खड़े होने का साहस चाहिए, अकेले खड़े होने का साहस चाहिए। कुछ लोग ज्ञान तो देते हैं मगर साथ नहीं देते, ठीक है। तो मैं उनमें से नहीं हूं, मैं आपके साथ ज्ञान के लिए भी हूं और आपके साथ के लिए भी हूं। आपके साथ के लिए ही फिर से यूट्यूब पर आया हूं कि नहीं चलो बच्चों की ज़रूरत है तो फिर से आते हैं, ऐसा भी क्या है, ठीक। तो आइए देखिए, यहाँ पर माया सभ्यता भी आप आगे देखेंगे, माया सिविलाइजेशन नाम सुने होंगे, माया सिविलाइजेशन, ठीक, ओके। तो माया भाषा भी एक भाषा परिवार का गठन यहाँ पर करती है, कंसिस्टिंग ऑफ 26 रिलेटेड लैंग्वेजेस। तो इस पर हम लोग आएंगे, बट उस पर जाने से पहले ये मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि एक बार फिर से आप सब लोग देख लीजिएगा यहाँ पर इस स्लाइड में कि कौन सा देश कहाँ पर है। जैसे कि हम लोग ने यहाँ पर जमैका, क्यूबा, हाँ, बहामास, तो ये हैती, डोमिनिकन रिपब्लिक, प्यूर्टो रिको, इन सबको जैसे मैंने बताया था कि ट्रिनिडाड एवं टोबैगो, तो ट्रिनिडाड एवं टोबैगो की राजधानी पोर्ट ऑफ स्पेन होती है, जो कि किससे नजदीक में है, वेनेजुएला, वेनेजुएला से नजदीक में है। तो जैसा एक मैंने आपको एक अलग से पॉइंट इसमें आपको दिया था, ध्यान रखिएगा। अभी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। काफी सारे बुक्स में भी हो तो अच्छी बात है, नहीं तो आप यहां से राइट डाउन करके रखना। इसका हिंदी वर्जन भी आपके सामने में अवेलेबल है, यहां पर दिखाया गया हुआ है, ठीक है। पुष्पेंद्र वेरी नाइस ब्रो, जरूर बताइएगा। प्रेरणा भी आज आई है, अंशु कुमारी जी, जितेंद्र ठाकुर, ओके, प्रियंका सिन्हा, इसको ध्यान रखिएगा। बहुत सारे कंटेंट भी है मेरे भाई और बहनों, ध्यान दीजिएगा। Official language of South America यहां पर आपके सामने दिया गया हुआ है, दक्षिण अफ्रीका के ऑफिशियल लैंग्वेजेस, ठीक है। अब देखिए, कोलंबिया से उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का पनामा देश टच होता है, योगेश का कहना, बट वो बेसिकली सेंट्रल अमेरिका में हम लोग लेकर आते हैं। नॉर्थ अमेरिका की बात करोगे मेरे भाई तो उसमें कनाडा, यूएस और मैक्सिको को लेकर आते हैं।
ठीक है, सत्यम सम्राट भी आज जुड़े हैं अपने साथ में, अनुराग यादव जी, कनिष्क, कृष्णा। ओके, धीरे धीरे सभी बच्चों को पता चलेगा, अभी तो दो ही दिन तो हुए हैं, इसलिए मैंने बोला कि शुरुआती दौर में थोड़ा सा आप सपोर्ट करोगे तो बाकी बच्चों तक रीच हो सकेगी। कि आज आपको विश्वास नहीं होगा, मैंने व्हाट्सएप पे लगाया तो मुझे लगता है क्या नाम है उस बच्चे का, तो उसने मैसेज किया कि सर कहाँ क्लास चल रही है, अब यही नहीं पता है, क्या कीजिएगा। ठीक, देखिए लैटिन लैंग्वेज कौन कौन से है, फ्रेंच, स्पेनिश, इटालियन, पुर्तगीज। अब ये क्वेश्चन आपको बन सकता है कि लैटिन भाषाएं कौन कौन सी होती है। राज सोदिया, नहीं भाई तुम भी हो, दिख गए मुझे निखिल। ठीक, तो लैटिन भाषाएं फ्रेंच, स्पेनिश, इटालियन और पुर्तगीज आपके सामने में है। एक तो ये आपको ध्यान रखने की जरूरत है। ब्राजील में स्पेशलिटी ध्यान रखिए, ब्राजील में पुर्तगीज भाषा है, गुआना में इंग्लिश भाषा है, सूरीनाम में डच भाषा है और फ्रेंच गुआना में फ्रेंच भाषा होता है, और बाकी सब में क्या भाषा है तो स्पेनिश। रेस्ट अदर्स में आपको स्पेनिश भाषा बोली जाती है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये एक स्पेशल पॉइंट है सर, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। ओके thanks bro सत्यम। <laughs> पंखा भी चल रहा है और एसी भी चल रहा है, और मुझे ध्यान भी नहीं रहता कि जब मैं पढ़ा रहा होता हूं तो मुझे कुछ भी याद रहता नहीं कि पंखा चल रहा है, एसी चल रहा है, तो ये दोनों ही चल रहे हैं। <laughs> ओके, ये एसी का क्या है ना कि ऊपर में फ्लिप किया हुआ रहता है तो ऊपर ही आता रहता है। देखिए एक मम्मी का मगरमच्छ भी आया है, हमू आ गए हैं, मतलब कि आप बिहार से ही है, बहुत बहुत स्वागत है आपका। शीत बसंत। देखिए रेस्ट अदर्स कंट्री, बाकी सभी देश जो है वो आपको क्या फॉलो कर रहे हैं, तो बाकी सभी देश आपको स्पेनिश फॉलो कर रहे हैं। ब्राजील में पुर्तगीज चलता है, गुयाना में इंग्लिश, क्योंकि वो ब्रिटिश गुआना वाला गुआना है, ये ब्रिटिश गुआना है तो इंग्लिश चलेगा ही चलेगा। डच गुआना जिसको कि अब सूरीनाम हम लोग कहते हैं, याद कीजिए जरा सा, डच गुआना जो प्राचीन नाम था, इसी का नया नाम क्या हम लोग देते हैं तो सूरीनाम देते हैं। और ये ब्रिटिश गुआना गुआना हो गया है, फ्रेंच गुआना फ्रेंच ही आपको बोला जा रहा है यहाँ पे। ठीक है, डेली क्लास यहाँ पर आपको मिलेगी, ये ध्यान रखिएगा। और एक बार सभी इस इवेंट को लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड सर्कल में, और खासकर उन बच्चों तक जो मुझे ढूंढते रहते हैं, जो नहीं भी ढूंढते उनको ही बता सकते हो, कुछ तो भलाई होगा उनका भी। In other countries official language are Spanish, मैंने आपको पहले ही बोला है यहाँ पर। Except Guyana every country is following Roman Catholic religion. देखिए ध्यान दीजिएगा, चूंकि गुआना में, जो कि आपको ब्रिटिश गुआना है, ध्यान दीजिएगा ब्रिटिश गुआना है, ठीक। नीदरलैंड की कॉलोनी थी सुरीनाम, हाँ एग्जैक्टली, आज का डच गुआना जो है नीदरलैंड ही तो था उस समय, और तभी तो मैंने बोला उसी के पास में एबीसी ऑफ आइलैंड भी है। एबीसी आइलैंड जो मैंने आपको दिखाया, ये एबीसी आइलैंड पर भी किसका अधिकार मैंने दिखाया था अभी आपको, तो नीदरलैंड ही बोला था ना कि ये नीदरलैंड के अधिकार में, ठीक है, नीदरलैंड के अधिकार में। और ये सुरीनाम वाला भी नीदरलैंड के ही था, डच जिसको हम लोग बोलते हैं। क्या आप में से कोई बता सकता है कि डच भारत में कब आए थे? हाँ, डच भारत में कब आए थे? देखिए रेनू ने लिखा है कि मम्मी के मगरमच्छ से दूर ही रहना चाहिए। अब का तुमको खा जाएगा, बताओ जरा सा। हाँ, कॉपी लेकर आया, ऐसे मजाक नहीं बनाना है इसका कोई भी, ठीक है। सबको पढ़ने का अधिकार है, ये देश ही ऐसा है ना, तभी तो ये भारत है, इंडिया है, इंडिया। इसका हिंदी भी दिया हुआ है मैंने बच्चे, हिंदी भी है। प्रियंका सिन्हा जी आप बिल्कुल ही परेशान मत होइएगा, आप ही के लिए मैंने हिंदी भी किया। और जितने बच्चे जो है, रे कौन है रे, 1596 में डच आ गया था, रिसु 1620 में, मतलब नाक कटा दो सबके सब। 1506 में आ गया, 1502, अच्छा मतलब बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। <laughs> 1596 होगा। दे हस्तमान, कॉर्नेलिस दे हस्तमान। देखिए एक चीज मैं बता देता हूँ, ये जो मम्मी का मगरमच्छ है वो ही पढ़ के आया है, लेकिन थोड़ा सा गड़बड़ कर दिए मेरे भाई। आप लोगों को मैं बता दूं ये है 1602, और फर्स्ट डच जो होता है who came to India. तुम्हें क्या लगता है कि मतलब मैं ज्योग्राफी पढ़ाता हूं तो मुझे ये सब नहीं आता, इतिहास नहीं आता मुझे क्या? ठीक, ये है कॉर्नेलिस दे हस्तमान, 1602 डच। अच्छा, यदुवंशी भाई का भी बहुत बहुत स्वागत है, आ चुके हैं आज अपने क्लास में। सीखा 1602 है ना बच्चे, मैंने बोला था ना पुष्पेंद्र, अब अब तो सब बोल दो 1602 है, ठीक है। The first person, ये मैंने आपको बोला है कि फर्स्ट डच जो है ये कॉर्नेलिस डी हस्तमान है, ठीक है।
अब क्लियर है फूल, रिशु, कमलेश। 1602 में कंपनी की स्थापना। अच्छा वो आप देख लेना अपने रितेश सर के साथ में। मुझे सोचो 2011 से मैं हिस्ट्री उस्ट्री नहीं पढ़ा हूं मेरे भाई, 12 साल हो चुके हैं। अब मुझे 12 साल के बाद भी अगर इतना याद होता है तो तुम लोगों को तो 12 महीने भी नहीं हुए अभी। हाँ वो आप देख लेना पंकज, ठीक है। सो 1602 में हो सकता है कि डच कंपनी बना होगा यहाँ पर, वो आप हिस्ट्री वाले सर के साथ अपना देख लीजिए। फर्स्ट पर्सन तो यही है, मुझे याद है। हाँ हाँ तो वही होगा पंकज, देख लेना भाई मेरे। आइए हम लोग अपने पॉइंट्स पर मूव करते हैं। तो यहां पर मैंने आपको बताया, और दक्षिण अमेरिका का जातीय समूह जो है वो स्पेनिश है। और एक पॉइंट यहां पर ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेशुआ। क्वेशुआ जो है एंडीज और दक्षिण अमेरिका के हाईलैंड्स में क्वेशुआ लोगों द्वारा बोली जाती है। यहां पर हम लोग भाषा की चर्चा कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। इस स्लाइड में ये इंपॉर्टेंट है, मार्क करके रख लेना। यहां पे आईएएस में क्वेश्चन आया हुआ है प्री में, आईएएस प्री का ये क्वेश्चन है, हो सकता है कि आगे आपके बीपीएससी, यूपीपीएससी, सीएपीएफ में भी बन जाए। क्वेश्चन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मार्क करके रखिए। क्वेशुआ, क्वेशुआ लैंग्वेज जो है spoken by Quechua people of Andes and the highlands of South America, ये बहुत शानदार है, ठीक है, क्लियर पॉइंट, ओके। तो ये ध्यान रखिएगा, क्वेशुआ जो लैंग्वेज है spoken by Quechua people of Andes and highlands of South America, तो ये इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट होता है उसको मैं ज्यादा मार्क कर देता हूं, बाकी तो ये सब आपके सामने मैंने करवा ही दिया है। नेक्स्ट आइए जरा सा, अब देखिए यहां पर हम लोग आ चुके हैं रेसेज, जिसको हम लोग कहते हैं प्रजाति, जाति नहीं प्रजाति, ठीक है, ओके। कृष्णा कुमार जी ने लिखा है 1596, मुझे भी याद आ गया, exactly Krishna, I also got it कि ये जो पहला जो व्यक्ति है ये आता है 1596 में, मुझे भी देखो अचानक से याद आया, कई बार मिस करता हूं। 1602 में क्या हो गया तो कंपनी, ध्यान रखिए, बहुत शानदार, कॉर्नेलिस डी हस्तमान, ठीक है। आइए देखते जरा सा, रेसेस यहां पर है मेस्टिजो, मुलाटो, जैम्बो। अब समझिएगा चीजों को, मैक्सिमम पॉपुलेशन जो है वो आपको मेस्टिजो की होती है, जैसे कि साउथ अमेरिका है। अब साउथ अमेरिका में मैंने आपको बताया कि अब यहां पर भारतीय भी गए, यहां पर यूरोपियन भी गए, और यहां पर अफ्रीकी भी गए। ये तीन कॉन्टिनेंटल लोग यहां पर आपके सामने देखने को मिलेंगे, यूरोपियन है, भारतीय, अफ्रीकन है। अब देखिए कि अगर यूरोप का कोई व्यक्ति भारतीय के साथ में शादी कर लेता है तो उससे होने वाला जो बच्चा होगा उसको हम लोग क्या कहते हैं, मैस्टीजो कहते हैं। ये आपके सामने में क्या आ गया, मैस्टीजो। क्लियर है पॉइंट। Then देखिए कि यूरोपियन और निग्रो, अफ्रीकी बोले तो निग्रो, यहां पर हम लोग अफ्रीकी को क्या ले रहे हैं, निग्रो ले रहे हैं, ठीक है। अब यूरोपियन और अफ्रीकन अगर मिल रहे हैं, इनका क्रॉस अगर हो रहा है, तो इससे होने वाला जो बच्चा जो होगा वो कौन सा हो गया, वो मुलाटो, एक अलग प्रजाति बन गई, ठीक, ओके। Then आ रहा है कि भारतीय और अफ्रीकन भी यहां पर मिल गए, जो कि आपके सामने में कैन हो जाता है जैम्बो। अब जैसे मैं आपको बताऊं, अपने देश में एक टीवी स्टार रही है नीना गुप्ता जी, नाम आपने सुना होगा तो, नीना गुप्ता जी, मनीषा ध्यान देना, प्रीति, आ, राज, कृष्णा, रेनू, प्रेरणा, चलो ठीक है प्रेरणा बाद में भी कर लेना इसको अच्छे से, लेकिन नोट्स बना लीजिएगा बच्चे, ठीक है। तो अब नीना गुप्ता जी ने विवियन रिचर्ड्स के साथ शादी कर लिया, ठीक। तो जब अब वो मतलब अब मान लीजिए ना वेस्ट इंडीज के थे तो उनकी प्रजाति अलग है, इनकी प्रजाति अलग है, तो उस तरीके के बच्चे हो जाते। तो यहां पर मैस्टीजो, जैम्बो और मुलाटो से आपको मैच करने के लिए क्वेश्चन आ जाते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा रेड इंडियंस के चार प्रजातियां होती हैं, हिंदी भी मैंने दे रखा है सबका, हिंदी भी आपके सामने में यहां पर दिया हुआ है, आप बिल्कुल ही परेशान मत होइएगा। तो रेड इंडियंस की चार प्रजातियां होती है, एस्टेक्स मैक्सिको में, ये इंपॉर्टेंट आया हुआ क्वेश्चन है, Maya Honduras, Chibcha North Andes range and Inca South Andes range. अब ध्यान रखिएगा यहां पर आपके सामने में एस्टेक, माया, चिपका और इंका, ये सब आपके सामने, ये सब आपके सामने में न्यू होंगे, मुझे पता है ये सब आप अपने लाइफ में पहली बार ही पढ़ रहे होंगे, ठीक। अब समझ में आ रहा है? ए रेनू, ये दिखाई दे नहीं रहा है, ये सब तोड़े ला तो सब किया हुआ है, सब हिंदी। और बतावा हिंदी वगैरह क्यों किया गया? हिंदी बेल्ट के बच्चे को ही ध्यान में रखकर मैंने हिंदी भी किया है। ये जो आपके लिए एक डेढ़ घंटा टाइम लगाया है काहे का, वरना जनरली मैं बताऊं, मैं खुद ना मैपिंग वगैरह इंग्लिश में ही पढ़ जाता था। मैं तो खैर इंग्लिश में भी सारे बुक्स मैंने एस्ट्रोलर की बुक को पढ़ा इंग्लिश में, हाँ आ यस, बधाई हो वाले मूवी में भी थे, बिल्कुल शिवम, मतलब तुम मूवी तो बहुत देख रहे हो बेटा। ठीक, सुरेंद्र जी पहचान गए, त्रिशा। तो एस्टेक मैक्सिको, माया होंडुरास। अब ये माया सभ्यता भी कभी अगर आ जाए तो वो भी आपका होंडुरास हो जाएगा। चिपका कहां पर आ जाएगा? तो नॉर्थ एंडीज रेंज में, और इंका आ जाता है साउथ एंडीज रेंज में। तो साउथ एंडीज रेंज की ओर हम लोग जाते हैं तो ये आपके सामने में कौन आ जाएगा? अर्जेंटीना, हाँ, और चिली आपको आ जाएगा। अर्जेंटीना चिली जो है साउथ एंडीज रैंक में आपके सामने में आ जाता है। ठीक, क्लियर है पॉइंट? हाँ, तो भोजपुरी मैथिली सब चलेगा। रेड इंडियन किसे कहेंगे? मैं आपको बताता हूं फूल कुमारी जी की जो रेड इंडियन जो होते हैं ना, साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका की हम लोग अगर चर्चा करते हैं तो उस क्षेत्र विशेष में रहने वाले जो प्रजातियां, जो वहां की जो लोकल प्रजातियां जो थी, उनके संदर्भ में होता है। या प्रीति ने लिखा है जरा, I am first time watching about the hybrid name, तो you have to learn it ना, करना पड़ेगा। क्लियर है पॉइंट? ओके, लीजिए, तो आप लोगों के लिए मिलने के लिए अपने छोटे उस्ताद भी आए हैं, तो कुछ कहना चाहोगे तुम भी क्या? ये बोलता है कि हम भी एक बार तो चल ही जाएंगे मिलने के लिए, हमको ही मन लगता है। तो क्या कहना चाहते हो बता दो जल्दी से, फिर आगे की ओर चढ़ेंगे। आज मुझे पॉलिटिकल वाला सेक्शन कंप्लीट करना है भाई, जल्दी करो, बताओ। हाँ, क्या कुछ होना चाहते हो? आज महावीर का दिन है, कुछ कहना चाहते हो अपने भाइयों को? बताओ, बोलो बोलो बोलो।
जय श्री राम।
देखिए बच्चा भी आके जय श्री राम ही कर रहा है। तो आजकल देश में यही चल रहा है, एक ही नारा एक ही नाम, जय श्री राम जय श्री राम। तो आज महावीर का दिन है, मंगलवार का दिन है, आप सभी को जय श्री राम। चलो तुम भी जाओ जय श्री राम का नारा लगा के।
जय श्री राम।
चलिए धन्यवाद आपका। ओके, तो ये देश है आपका अपना। अब मुझे बताओ कि अपने देश में कितनी प्रजातियां रहती हैं। ठीक, शरारती तो इतना है कि क्या ही बताए कृष्णा। <laughs> ओके, तो आप ही का भाई आप लोग की तरफ शरारती तो होगा ही ना, ऑब्वियस सी बात है। <laughs> अब देखो एक, एक, ये सबसे अच्छी बात है कि जिस स्कूल डीपीएस में ये पढ़ता है तो मेरे से अच्छा इंग्लिश बोलता है। Don't you believe कि आ, हमारे तो प्रोनाउंसिएशन कभी जिंदगी में सही नहीं हुए, हम तो बिहारी ही रह गए हमेशा, लेकिन ये लोग थोड़ा अलग ही इनके प्रोनाउंसिएशन है। ओके, चलिए, तो यह भी आपका कंप्लीट है, आगे की ओर हम लोग मूव करते हैं। यहां पर आपके सामने एक पॉइंट आ रहा है उरुग्वे। उरुग्वे देश जो है, मॉन्टेवीडियो इसकी राजधानी, ठीक है, मॉन्टेवीडियो इसकी राजधानी है। और only one country in South America lying totally outside the Tropic of Capricorn. मैंने कल चर्चा किया था आप लोगों से कि साउथ अमेरिका का एकमात्र ऐसा देश कौन सा है जो पूरी तरह से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के नीचे है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के नीचे है, और वो आपका जवाब क्या था, तो उरुग्वे था। और उरुग्वे की बात करें, it is most urbanised country in South America. अगर जैसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा राज्य जो है सर्वाधिक शहरीकृत है, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है ना कि देश में भी सबसे ज्यादा शहरीकृत अर्बनाइज्ड रीजन कौन सा है, तो अर्बनाइज्ड रीजन जो साउथ अमेरिका की बात करते हैं वो भी सर्वाधिक कौन सा होगा, तो उरुग्वे हो जाता है। इन दोनों से भी क्वेश्चंस बने हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपके सामने में आया बोलीविया, ये आपके सामने में आया है क्या, बोलीविया, ये आपको इंग्लिश में ही है। तो बोलीविया का जो लीगल कैपिटल जो है that is the Sucre, और इसका एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल जो हो जा रहा है वो आपको लापाज हो जा रहा है, ध्यान रखिएगा। दोनों यहां पर आपके सामने में दिया गया हुआ है, लापाज और सुक्रे। अच्छा, कल भी हम लोग इसकी चर्चा कर रहे हैं, थोड़ा सा इसको करेक्ट कर लीजिएगा। एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल जो है वो लापाज और लीगल कैपिटल जो हो गया इसका सुक्रे हो गया, ठीक है, ओके। Then Ecuador की हम लोग बात कर रहे हैं, most dense populated country situated on equator line and maximum exporter of banana. केले के लिए फेमस कौन सा है? केले का उत्पादन सर्वाधिक यहां पर होता है और केले का निर्यात कौन सा देश सर्वाधिक करता है, तो ये आपके सामने में आ रहा है कौन, इक्वेडोर। सो इक्वेडोर की राजधानी जो कि क्यूटो है, ये दो क्वेश्चन यहां से भी बन जाते हैं, ठीक है, क्लियर पॉइंट। नहीं, वो ठीक है कि अंग्रेज बने, लेकिन इतना भी अंग्रेज नहीं बनना है कि अपनी सभ्यता संस्कृति को ही भूल जाए कोई भी, और ऐसा बनाना भी नहीं है। हाँ <laughs> ओके, एन के राणा जी भी जुड़े हैं और मैं आपको बता देता हूं जिन्होंने भी पूछा है मुझसे कि ये पीडीएफ आपको कहां पर मिलेगा। So PDF is available on Telegram channel, ये टेलीग्राम पर आपको अवेलेबल है, जो कि आप सर्च कर सकते हैं Aman Arjun Sinha ऑफिशियल के नेम से। यहां पर आपको सारे पीडीएफ आपको अवेलेबल, इवन अब मेरे क्लास नोट्स के पीडीएफ भी आपको अवेलेबल है, क्लास नोट्स के पीडीएफ भी आपको अवेलेबल है यहां पर, ठीक है। आइए आगे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट आपके सामने में आ रहा है ब्राजील, इसके मैंने हिंदी भी किए हुए, बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
या एग्जैक्टली अब केले तुम्हारे साइड भी होते, लेकिन बेटा साउथ अमेरिका की चर्चा की गई है योगेश, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। हाँ, दैट्स द पॉइंट कि ग्लोबल लैंग्वेज और spoken language is the English, so you should know the English. Okay, देखिए ब्राजील में आ रहे हैं, in recent decades Brazil has concentrated half of the region GDP. देखिए मैं इसका हिंदी कर देता हूं आप लोगों के लिए। हाल के दशकों में ब्राजील ने क्षेत्र के सकल घरेलू उत्पाद का आधा हिस्सा केंद्रित किया है और पहली क्षेत्रीय शक्ति बन गया हुआ है। तो ये एक पॉइंट आपके सामने आ रहा है ब्राजील के संदर्भ में कि पूरे साउथ अमेरिका में जीडीपी के संदर्भ में, हाँ, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के संदर्भ में नंबर वन पर कौन है तो ब्राजील है। नंबर वन पे कौन सा है तो ब्राजील है। यह इक्वेडोर और चिली को छोड़कर महाद्वीप के प्रत्येक देश के साथ सामान्य सीमा बनाता है। यह आपको कल मैंने चर्चा किया था कि कौन सा ऐसा देश है जिसकी सीमा जिसकी सीमा सभी देशों से लगती है, ये आपको बताया गया हुआ था। जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे, ये है आपके सामने में ब्राजील, और ब्राजील की सीमा सभी देशों से लगती है एक्सेप्ट कौन सा, तो ये है आपके सामने में इक्वेडोर, और यहां पर आपके सामने में है चिली। ये मैंने आपको कल भी करवाया हुआ था, ये मैंने कल भी आपको करवाया हुआ था, ध्यान दीजिएगा। देन आगे की ओर मूव करते हैं, नेक्स्ट आइए। नेक्स्ट आपके सामने में ब्राजील एकमात्र ऐसा देश है जिससे होकर भूमध्य रेखा और एक कटिबंधीय रेखा मकर रेखा दोनों गुजरती है। ये भी आपके सामने एक पॉइंट लगा है, ठीक है। देन क्षेत्रफल और जनसंख्या के दृष्टि से विश्व का पांचवा सबसे बड़ा देश कौन सा है? ब्राजील है। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आए हुए हैं और आते भी है, यूपीपीएससी का फेवरेट क्वेश्चंस, शिवम एरिया में भी और पॉपुलेशन में भी, यूएसए एरिया में भी और पॉपुलेशन में भी तीन, ठीक है। एक बार सभी इस इवेंट को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। पूजा, पंकज, एंटल, मनीषा, कृष्णा, योगेश, शिवम, संतोष कुमार जी भी जुड़े। Okay, Brazil, very nice Santosh, Krishna, ठीक है। साओ पाउलो, ध्यान दीजिए, साओ पाउलो जो है दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा शहरी समूह, यहां पर आपको अर्बनाइजेशन दिखाया गया, किसी एक पार्टिकुलर की बात किया जाए, पूरे साउथ अमेरिका का मोस्ट अर्बनाइज सिटी अगर कभी आपसे पूछा जाए तो वो साओ पाउलो हो जाएगा। और मैक्सिको और टोक्यो के बाद दुनिया में तीसरे नंबर पर आता है, ठीक है। तो ये आपके सामने इंग्लिश भी आपके सामने दिया है कि Sao Paulo is largest urban agglomeration in the southern hemisphere and third largest in the world after Mexico and Tokyo. ये क्वेश्चन आपको प्रीलिम्स में बने हुए हैं।
ये क्वेश्चन आपको प्रीलिम्स में बना हुआ है, ध्यान रखिए। जो भी मैं आपको बताता चल रहा हूं ध्यान रखिएगा कि अभी हम लोग पॉलिटिकल मैप कर रहे हैं, कल हम लोग इसके फिजिकल मैप पर भी आएंगे। ओके, आइए नेक्स्ट। नेक्स्ट आया है देखिए आपके सामने में साओ पोलो जो है लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ कॉफी है। सैंटोस जो है कॉल्ड कॉफी पोर्ट, इसका हिंदी भी मैंने किया हुआ है, परेशान मत होइएगा, हिंदी भी आपके सामने में है। साओ पोलो कॉफी का प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। सैंटोस को हम लोग कॉफी पोर्ट कहते हैं। अब जैसे कि आप ब्राजील देखोगे तो ब्राजील के इस भाग में आपको सैंटोस देखने को मिलेगा और यहां पर आपके सामने में साओ पोलो देखने को मिलेगा। ये आपके सामने में साओ पोलो आपको देखने को मिलेगा। तो ये साओ पोलो का आउटपोर्ट है सैंटोस, यही आउटपोर्ट कहा जाता है। सैंटोस जो हो गया साओ पोलो का क्या हो गया, आउटपोर्ट हो गया। क्लियर है पॉइंट यहां पर सभी को? ठीक है, या डेफिनेटली यहां पर इवन ट्रेन चलती है मेरे भाई, ट्रेन, ठीक है। तो देखिए यहां पर नेक्स्ट है क्वार्ट्ज क्रिस्टल। ब्राजील दुनिया का एकमात्र वाणिज्यिक उत्पादक क्षेत्र है क्वार्ट्ज क्रिस्टल का। गैसोहोल से भी क्वेश्चन आपके यूपीएससी में आए हुए। ब्राजील की 40% कारें जो है वो गैसोहोल से चलती है और गन्ने पर आधारित यह अल्कोहल होता है। यहां पर एक पॉइंट है कि सांबा और लंबाडा, ध्यान रखिएगा सांबा और लंबाडा ये जो है डांस फॉर्म है। कई बार यहां से भी क्वेश्चन आते हैं कि सांबा और लंबाडा क्या है, तो ब्राजील का नृत्य रूप आपको दिखाया गया है। Then एक क्वेश्चन बनता है फजेंडा क्या होते हैं, तो ब्राजील के कॉफी बागानों को हम लोग फजेंडा कहते हैं। और ब्राजील में खनिज कहां कहां पर है, तो आप देखेंगे लौह अयस्क का खनन शहर, लौह अयस्क का खनन शहर जो है मिनास गिरास, इताबिरा और कराजास, इन तीनों से क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम। ये सब आयरन एक्सपोर्टिंग सेंटर है, आयरन, ठीक है, ये आयरन एक्सपोर्टिंग सेंटर है। मिनास गिरास जो आपके सामने में है ब्राजील का सबसे संपन्न राज्य के रूप में आपको <coughs> देखने को मिलता है। तो टोटल पॉइंट आपको यहां पर दिया गया हुआ है, चीजों को समझ कर रखिएगा, ठीक है। कॉफी के बगानों को आज चूंकि टाइम भी हो रहा है अपना, तो नहीं तो आज यहीं तक रखते हैं, कल इसके आगे हम लोग लेकर चलते हैं चीजों को, जो कि आपको इसके बाद हम लोग फिजिकल स्टार्ट करने वाले हैं। लेकिन कल मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि हम लोग करंट के टॉपिक को भी मुझे कराना है आप लोगों को ना, ये भी मैं आपको बता देता हूं। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस भी मुझे आपको करवाने हैं और करंट के टॉपिक भी आपको करवाने हैं और साथ ही साथ मैपिंग भी आपका चलता रहेगा। तो ये तीन सेगमेंट मैं लेकर बेसिकली अपने चैनल पर आपको लेकर चलूंगा। तो अभी दो दिन हम लोगों ने मैपिंग के कंसेप्ट को यहाँ पर देखा है। <coughs> अगर आप चाहेंगे तो बताओ, कल भी मैं मैपिंग करवा सकता हूं, नहीं तो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस कल हम लोग कर सकते हैं।
प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस, ठीक है, क्लियर पॉइंट। हाँ, क्योंकि ज्यादा लंबा समय भी नहीं लेना चाहता हूं, छोटा समय एक घंटा का काफी है आप लोगों के लिए। एक घंटा का समय अगर आप मुझे देते हैं, एक चीज जरूर ध्यान में रखिएगा कि अगर आप अपने जिंदगी का one hour precious life time अगर आप दे रहे हैं तो उस वन आवर का मैक्सिमम आउटपुट आप तक पहुंचना चाहिए, और यही मेरी कोशिश है आप लोगों के लिए। उम्मीद है कि ये कोशिश आपको पसंद आ रही होंगी, तो एक बार जरूर इसको आप लोग लाइक और शेयर करते रहिएगा और चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक हमें रीच हो सके, उन तक नॉलेज और ये कंटेंट पहुंच सके। ठीक है, मैप के लिए बुक पर भी हम लोग कल चर्चा एक बार फिर से कर लेंगे। संतोष, राहुल मौर्य जी, पुष्पेंद्र, रुचि, रेनू, मंगलेश, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए तो आज यहीं तक रखते हैं, फिर आप लोगों से मुलाकात होती है। और ये टेलीग्राम पर आप इसके पीडीएफ अवेलेबल है Aman Arjun Sinha ऑफिशियल पर, वहां से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके, चलिए मिलते हैं आप लोगों से कल, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।